सलाम, नमस्ते, जय हिंद मित्रों, स्वागत है मेरे इस वीडियो में। मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप लहसुन के खेत में वो कौन सी पहली खाद डालें जिससे कि आप लहसुन में ज़्यादा से ज़्यादा फल प्राप्त कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा मुनाफा प्राप्त कर सकें। तो दोस्तों मेरे वीडियो के साथ लास्ट तक बने रहिए। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे खाद बताऊंगा जिससे कि आप अपने लहसुन के खेत में डाल करके ज़्यादा से ज़्यादा लहसुन प्राप्त कर सकें। दोस्तों आप सभी से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल पे अगर आप नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, क्योंकि मैं गार्डन और हेल्थ से रिलेटेड वीडियो मैं रोज़ ऐसे लेके आते रहता हूं। दोस्तों मैं ये वीडियो इसलिए बना रहा हूं, ज़्यादातर मैं ऑर्गेनिक ही फर्टिलाइज़र और खाद का उपयोग करता हूं, लेकिन कुछ किसानों और कुछ दोस्तों को ये भी वीडियो जानना होता है कि ऐसी कौन सी खाद डालें जिससे कि उनको मुनाफा ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आप जैसा कि वीडियो में देख रहे हैं दोस्तों कि मेरे ये लहसुन की कुछ कियारियां हैं जिसमें कि मैं खाद डालूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, मैं यहाँ पे कुछ यूरिया लिया हूँ और यूरिया के साथ ही मैं कुछ काले कलर का जो खाद आप देख रहे हैं उसे हम सागारिका कहते हैं। सागारिका के साथ दोस्तों इसमें मैंने पोटास भी लिया है। इन तीनों खाद का मात्रा जो है मैं इस वीडियो में भी बताऊंगा। दोस्तों आपको इन तीनों खादों को मिक्स करके आप 30 दिनों से लेके 35 दिनों के लहसुन के खेत में आपको ये खाद देना है और उसके बाद से सिंचाई कर देनी है। दोस्तों मैं कोई भी वीडियो बड़ा और लंबा नहीं खींचता हूं। मैं जो भी जानकारी और जो भी इंफॉर्मेशन है सोचता हूं कि कम से कम में आपको देने की कोशिश करूं। अगर रही दोस्तों खाद की मात्रा के बारे में, तो लगभग दोस्तों आपको 1 एकड़ में लगभग 8 से 10 किलो सागारिका का उपयोग करना है और 1 एकड़ में लगभग दोस्तों 30 से 40 किलो यूरिया और लगभग दोस्तों 1 एकड़ में 8 से 10 किलो पोटास का उपयोग करना है। जैसा कि दोस्तों आप देख रहे हैं, ऐसे कियारियों में ही आपको अपने खाद को छिड़काव कर देना है और उसके बाद से सिंचाई कर देनी है। दोस्तों ये आपको जानकारी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट्स में बताइए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट कीजिए। तो दोस्तों सब्सक्राइब करके हमारे चैनल के साथ जुड़ जाइए, क्योंकि खाद का रिजल्ट का वीडियो भी हम अपने इस यूट्यूब चैनल पे डालेंगे।